कच्चे आम बजार में आते ही हमें से चटनी मुरब्बा अचार बहुत तरह की चीजे बनाते हैं आज आप सभी के लिए में कच्चे आम की सुपारी बनाने की रेसिपी लेके आए हूँ जो एकदम खटा मीठा और चटपटा होता है और एक साल ही क्या आप इसको 5 साल तक कच्चे आम की सुपारी बनाने के लिए मैंने यहां पे 1.5 kg कच्चे आम को धो के साफ करके पोच लिया है अब एक पीलर या पिर चाकू के मदद से आप इसके सारे छिल के उतार लीजे तो आम को छिलने के बाद ध्यान दीजेगा हमें इसको काटना कैसे है पहले हमें एक करब से इसके स्लाइस कर लेने हैं उसके बाद इसके हमें पतले पतले लंबे इस तरीके से स्लाइस में कट कर लेने हैं तो बस आपको इस बात कर ध्यान रखना है बहुत जादा पतला नहीं और नहीं बहुत जादा मोटा क्योंकि यह सूखने के बाद भी पतला हो जाता है तो इसी तरीके से सारे कच्ची आमों को आपको काट के तयार कर लेना है तो यहां मैंने एक प्लेट के उपर सारे कच्ची आम काट के रेडी कर ले हैं अब हमने यहां गैस की फ्लेम पे कढ़ाई में पानी डाल कर अच्छे से उबाल लिया है और ध्यान रखे जब पानी में तो आपको ये सारे कटे हुए कच्छे आम के slices इस तरीके से पानी में डाल देने हैं और पानी में डाल कर हमें इसको करीबन 3-4 मेंट तक medium to low flame पे अच्छे से पका लेना है जब तक कि इसमें उबाल नहीं आ जाता तो हमें इसको पूरी तरीके से नहीं पकाना है बस हमें 70-80% तक इसको पका लेना है अब इसमें बढ़िया सा उबाल भी आने लगा है अब इस समय गैस की flame को बंद कर देंगे उसके बाद हमें एक बर्तन के उपर छनी रखके इसका जो पानी है सारा वो हमें छान के अलग कर लेना है तो इसे छनी के उपर ही हम कुछते रहन देंगे और देखें मैं आपको knife से cut करके दिखाते हूं असानी से cut हो रहा है और बहुत जादा over cook भी नहीं हुआ है अब इक हमें अलग बर्तन ले लेंगे और इसके अंदर हम ये सारे blanche के हुए कच्चे आम डाल देंगे और फिर इसके उपर से हमें डालनी है चीनी तो अ जाग दीजे आदे घंटी के लिए और बस आदे घंटे बाद आप देखोगे सारी जो शीनी है ना वह पिघल जाएगी तो बहुत ही simple और easy process है ये कच्चे आम से सुपारी बनाने का अब इसको हमें ना कच्चे आमों को इस चीनी वाले चासनी में ही इसी तरीके से छोड़ देना है करीबन दो दिन के लिए और 20-20 में आप इसको जब ढखके रखे तो आप एक दो बार इसको दिन में चला लीजेगा अब दो दिन हो गया है दोस्तों और ये हमारा mango सुपारी जो है वो तयार है अब इसकी जो चासनी है ना कच्चे आमों के उपर वो हमें बस सुख लेनी है तो ये जो सारे कच्चे आम हमने चीनी की चासनी में डाल के रखा हुआ दो दिन तो ये अच्छे से चासनी को सोख लेता है और इस चासनी में भी बहुत ही बढ़िया सा खटा पन आ जाता है आम का अभी हम इस चासनी को च्छान के अलग कर लेंगे और सारे कच्च को डाल डेना है ठोड़ी ठोड़ी दूड़ी पे और इसको हमें पंक्की की हवा में ही सुखा लेना है उसको धूग दिखाए पंक्की की अरहा hè अराम से यह 2 दिन मैंने यहां पर दो ग्लास ले लिए हैं तो इन दोनों ग्लासों में हमें 3-4 बड़े चमट जितना यह खटी मीठी चासनी डाल देनी हैं उसके बाद हमें इसमें आधी आधी छोड़ी चमट जितना जीरा पाउडर और साथी में काला नमक डाल देना हैं अब अपनी पसंद के खटा मीठा चतपटा हमारा यह सरबत बनके तयार है तो सुपारी तो आप बना के तयार करो गई यह साथ ही साथ आप यह सरबत भी इंज्वाय कर सकते हो रोजाना और यह भी आप सबको बहुत जादा पसंद आएगी अब देखिए हमने जो सुपारी सूखने को रखी थी उसको मैंने बाद में प्लेट पे ट्रांसफर कर लिया था और यह बहुत ही बढ़िया तरीके से सूख के तयार हो गई है अग्दम क्रिस्पी हो गई है अंदर से यह हलकी सॉफ्ट होती है और बाहर से इक्दम क्रिस्पी अब इसके उपर हम कुछ मसाले डाल के इसको कोट क डाले हैं अब इनको अच्छे से मिला लीजे सभी मसालों का फ्लेवर इस पे बहुत चटपटा आता है और जब आप इसको बच्चों खिलाएंगे और आप खुद खाएंगे ना तो आपको मज़ा आ जाएगा यकीनन इसको खाके बहुत ही मज़ेदार लगती है अब आप चीजों के लिए बहुत ही ज्यादा फाइदे मंथ है तो इसको ट्राइजरूर कीजेगा बच्चों को एकदम खटी मीठी चरपटी गैंडी जैसी लगेगी तो जरूर बनाएं और सब को खिलाएं आपको मेरी वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएग और आप हमें रेटिंग भी दे सकते हैं एक से लिके 10 के बीच में तो फिर मिलते हैं आप सबसे एक और नहीं और लाजवाब से रेसिपी के साथ बाइबाइबाइटिक क्यार